वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम बनाने वाले हैं क्लास टेन के एक्सरसाइज 9.3 के क्वेश्चन नंबर एट से, ठीक है? क्वेश्चन नंबर एट, ओके। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर सेवन का ए और बी कंप्लीट किया है, उसका वीडियो, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहे एक मरतबा उसे देख लीजिएगा, ओके। तो क्वेश्चन नंबर एट जो है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है और ये हाई मदरसा एग्ज़ाम 2019 में भी आया था, ठीक है, और कई मरतबा माध्यमिक में भी आ चुका है। क्वेश्चन है if x equal to root seven plus root three by root seven minus root three and x y equal to one, ये दोनों दिया हुआ है, let us show that. तो दिखाओ कि यानी हमें दिखाना है कि x square plus x y plus y square by x square minus x y plus y square equal to होगा बारह बटा ग्यारह, ठीक है, ट्वेल्व बाई इलेवन। एक्स का वैल्यू दिया हुआ है और एक्स वाई का वैल्यू वन दिया हुआ है और इन दोनों को इस्तेमाल करके, यूज़ करके हमें ये जो इक्वल टू के इधर लेफ्ट साइड वाला है यानी एल एच एस, इसको हमें दिखाना पड़ेगा कि ये बारह बटा ग्यारह आएगा, ओके। तो देखिए किस तरह बनाते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन में एक्स का वैल्यू दिया हुआ है और एक्स वाई का वैल्यू दिया हुआ है वन। सो that short में हमने लिखा है इसको इक्वल टू दिखाना बारह बटा ग्यारह। देखिए एक्स का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, और x y equal to one दिया हुआ है, इसको इस्तेमाल करके हम वाई का वैल्यू पहले निकालेंगे, ठीक है। एक्स का वैल्यू दिया हुआ, वाई का वैल्यू इसको इस्तेमाल करके निकालेंगे। तो क्या दिया हुआ है, एक्स वाई इक्वल टू दिया हुआ है वन, ठीक है, इसलिए वाई इक्वल टू कितना होगा, तो वाई यहाँ एक्स के साथ इंटू है तो एक्स को हमें हटाना पड़ेगा, एक्स यहाँ इंटू है, इक्वल टू के दाहिने तरफ जाएगा राइट साइड में, तो वन के नीचे आ जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, वन बाई एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब यहीं से वाई का वैल्यू आएगा, तो एक y equal to one by x है तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दे, वन बाई एक्स का वैल्यू क्या है, ये है, इसको लिख ले root seven plus root three by नीचे में हो जाएगा root seven minus root three, ठीक है। अब देखिए वन बाई ये होने से क्या हो जाएगा, ये इक्वल टू हो जाएगा, ये जो चीज़ है ये ऊपर चला जाएगा, ये नीचे रह जाएगा, यानी ये हो जाएगा root seven by root three by ये उसी तरह नीचे रहेगा root seven plus root three, ठीक है। जस्ट ये चीज़ पलट गया यहाँ पे। ऐसा क्यों होता है हमें पता है, वन बाई ए बटा बी अगर रहता है तो ये क्या होता है, वन बाई अगर ऐसे नीचे बटा रहने से ये चीज़ पलट जाता है, बी बटा ए हो जाता है, ठीक है, ये चीज़ पलट जाता है। उसी तरह वन बाई अगर ये लिखा तो ये चीज़ पलट जाएगा, ये ऊपर चल जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, ये हो जाएगा वैल्यू। ये किसका वैल्यू हुआ, वाई का वैल्यू हो गया, ठीक है। एक्स का वैल्यू है देखिए यहाँ प्लस ऊपर है माइनस नीचे, ये चीज़ सेम है वाई में, लेकिन ऊपर में ये माइनस वाला हो गया, नीचे प्लस वाला हो गया, ठीक है। ये वाई का वैल्यू, ये एक्स का वैल्यू। अब एक्स और वाई का वैल्यू आ गया, यहाँ से हम पहले निकाल लेंगे एक्स प्लस वाई का वैल्यू, क्यों, वो चीज़ यहाँ पे इस्तेमाल होगा, उसको यूज़ करके ही हम इतना प्रूव कर पाएंगे, ठीक है। हम एक्स प्लस वाई निकाले या एक्स माइनस वाई निकाले, कोई भी एक निकाल सकते हैं, लेकिन इजी के लिए हम एक्स प्लस वाई निकाल लेते हैं, ठीक है। इसलिए एक्स प्लस वाई कितना होगा देखते हैं। तो देखिए एक्स का मतलब ये दिया हुआ, इसको लिख लें, root seven plus root three by root seven minus root three, फिर प्लस वाई मतलब कितना निकाला हमने, वाई इक्वल टू ये निकाले, जस्ट इसका उल्टा, यानी root seven minus root three by root seven plus root three, ठीक है। अब इन दोनों को हम बटाए, इसको एलसीएम लेकर के हम एक्स प्लस वाई के वैल्यू निकालेंगे, बहुत इजीली निकल जाएगा। थोड़ा समझना है, फॉर्मूला यूज होगा, ये दोनों ये नीचे एलसीएम लेना पड़ेगा, यानी इसको ब्रैकेट में लिख लेने से ही एलसीएम हो गया, ठीक है। ये और ये ब्रैकेट में एक साथ ये एलसीएम हो गया, इन दोनों का इंटू करने से ही हो जाएगा एलसीएम। अब क्या करेंगे, इससे इसको डिवाइड करेंगे तो ये सेम सेम वाला कैंसिल हो जाएगा, बचेगा ये वाला, इससे ये ऊपर वाला इंटू का, देखिए सेम सेम है तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। ऐसा मैथ मैंने बनाया भी था पहले भी, ठीक है। इसी एक्सरसाइज का इस तरह का मैथ मैंने बनाया था क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी, इसका होल स्क्वायर हो गया, फिर प्लस इससे भी इसको डिवाइड करेंगे तो ये प्लस प्लस वाला कैंसिल होगा, बचेगा ये, ये से ये ऊपर वाला इंटू होगा तो ये सेम सेम है, देखिए इसका होल स्क्वायर हो जाएगा root seven minus root three का होल स्क्वायर। अब ये फॉर्मूला एक इस्तेमाल हो जाएगा किस तरह, रूट सेवन को ए समझिए, रूट थ्री को बी समझिए, ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है हमें पता है, ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर। बीच में प्लस होने की वजह से क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है two into A square plus B square. इसको याद रखना होता है ये फॉर्मूला, यहाँ भी उस फॉर्मूला को यूज़ करेंगे तो डायरेक्ट बन जाएगा, ठीक है। Two into A square, A मतलब हो रहा है, इसको सेकंड ब्रैकेट में लिख, ए मतलब रूट सेवन, इसका स्क्वायर प्लस बी मतलब है रूट थ्री, ये formula two into A square plus B square, ठीक है, two into A square plus B square. ये सब था, इसको फर्स्ट ब्रैकेट में यूज़ किए, इसलिए इसको बंद करने के लिए सेकंड ब्रैकेट यूज़ किए हैं, ठीक है। और नीचे में A minus B into A plus B हो जा रहा है, ठीक है, यानी A square minus B square वाला फॉर्मूला यूज़ होगा, यानी ये ए के जगह में root seven A square minus B के जगह में root three A square minus B square. अभी कितना हो रहा है देखिए, टू इंटू फर्स्ट ब्रैकेट बना ले, रूट सेवन का स्क्वायर सेवन हो जाएगा प्लस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, नीचे रूट सेवन का square seven minus root three का स्क्वायर थ्री, कितना होगा अब देखिए, टू इंटू ये सेवन प्लस थ्री टेन हो जाएगा, यहाँ इंटू है इंटू टेन बाई नीचे सेवन माइनस थ्री करेंगे फोर हो जाएगा। इसको देखिए कितना होगा, दो दूना चार, दो से दस पाँच बार में कट जाएगा, ठीक है, कैंसिल होगा, पाँच आ गया। तो ये जो फाइव आया किसका वैल्यू हुआ, ये हो गया एक्स प्लस वाई का वैल्यू, एक्स प्लस वाई का वैल्यू ये इसको निकाल के हमने आया फाइव, तो एक्स प्लस वाई का वैल्यू फाइव होगा, ओके।
ठीक है, तो अब इसको यूज़ करके हम प्रूफ करेंगे जो हमें प्रूफ करना है, left hand side. Okay, left hand side क्या दिया हुआ लेफ्ट हैंड साइड में, X square plus X Y plus Y square by नीचे X square minus X Y plus Y square. ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड हो गया। इसको प्रूफ करके दिखाना होगा, बारह बटा ग्यारह होगा। ओके, तो ये हमने लिख लिया, ये लेफ्ट हैंड साइड। हम इसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम X square plus Y square को एक तरफ कर लेते हैं, X square plus plus Y square, उसके बाद फिर प्लस एक्स वाई को लिखेंगे। ओके, नीचे भी उसी तरह करेंगे, एक्स स्क्वायर फिर प्लस वाई स्क्वायर है, फिर माइनस एक्स वाई को बाद में लिखेंगे। ठीक है ना। इसके बाद देखिए यहाँ पे X square plus Y square ये फॉर्मूला में आ जाएगा, इसको ए समझिए, इसको बी समझिए। A square plus B square का क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी यहाँ पे ए के जगह में एक्स प्लस बी के जगह में वाई, ए प्लस बी का whole square minus two A B होता है, टू ए बी मतलब एक्स वाई, ये हो गया इसका फॉर्मूला। और इसके बाद ये हो गया सिर्फ इतना थोड़ा का फॉर्मूला, फिर प्लस एक्स वाई है। नीचे में भी उसी तरह इसको तोड़ेंगे तो यही फॉर्मूला आएगा, एक्स प्लस वाई का whole square minus two X Y, ये इतना टूट के ये हुआ, फिर माइनस एक्स वाई। अब ये कितना होगा, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस, यह देखिए माइनस टू एक्स वाई और प्लस एक्स वाई, ये दोनों एक्स वाई वाला है, यहाँ माइनस यहाँ प्लस है, प्लस यहाँ कुछ नहीं मतलब वन, तो माइनस प्लस होने से क्या होता है, सब्सट्रैक्ट होगा, घटाएंगे तो दो से एक को घटाएंगे तो एक होगा, एक लिखना नहीं है, और दो बड़ा इसलिए माइनस साइन होगा, माइनस एक्स वाई, वन नहीं लिखेंगे, ठीक है, सिर्फ वन एक्स वाई होता है लेकिन हम वन नहीं लिखेंगे, सिर्फ एक्स वाई। नीचे में क्या होगा, एक्स प्लस वाई का whole square minus two X Y minus X Y, ये दोनों माइनस वाला है, दोनों एक्स वाई वाला है, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, सेम साइन है, इसलिए क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, दो और यहाँ पे कुछ नहीं मतलब एक, दो और एक तीन, थ्री एक्स वाई हो जाएगा, थ्री एक्स वाई, लेकिन माइनस साइन ही रहेगा। अब हम वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है, एक्स प्लस वाई मतलब हमने क्या निकाला अभी, पाँच, तो इसके जगह में हो जाएगा पाँच का होल स्क्वायर, फिर माइनस एक्स वाई क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में, X Y equal to one दिया हुआ है, X Y equal to one दिया हुआ है, वो वैल्यू हम पुट कर देंगे यहाँ पे, माइनस एक्स वाई मतलब वन, और नीचे में भी हो जा रहा है एक्स प्लस वाई यानी पाँच का होल स्क्वायर, फिर माइनस थ्री एक्स वाई मतलब तीन या इंटू है, थ्री इंटू एक्स वाई मतलब वन। अब ये कितना हो रहा है देखिए, इसको राइट साइड में बना लेते हैं, पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस एक, नीचे पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस तीन एकम तीन, कितना हो गया, पच्चीस से एक घटाएंगे चौबीस, और पच्चीस से तीन घटाएंगे तो ये हो जा रहा है बाईस, इसको काट ले दो से दो से बारह बार में चौबीस कटेगा, दो से ग्यारह बार में बाईस कटेगा। तो कितना गया? बारह बटा ग्यारह, और नहीं कटेगा। यही था राइट हैंड साइड है, यही हमें प्रूफ करना था। राइट हैंड साइड तो ये हो गया प्रूफ या शॉर्ट, प्रमाणित हो गया। बिल्कुल इजी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है, ओके। इसी तरह के एग्जाम्पल में भी कोई क्वेश्चन होगा उसको ज़रूर बनाइएगा एप्लीकेशन में। इसके बाद स्टूडेंट जस्ट इसके नेक्स्ट पेज में, पेज नंबर 162 में है इसका question number nine. Let us write which one is greater of root seven plus one and root five plus root three. कहा जा रहा है इन दोनों में से कौन बड़ा है, विच वन इज़ ग्रेटर, कौन बड़ा है हम कैसे चेक करेंगे। देखिए अगर ये कोई सिर्फ नंबर होता, कोई संख्या होता, तब तो आप बिल्कुल इजीली समझ लेते कि सेवन प्लस वन एट होता और ये फाइव छः तीन एट होता, ये कोई बड़ा नहीं है ना। लेकिन यहाँ पे वो चीज़ नहीं है, यहाँ पे रूट या करनी है। तो रूट या करनी में आप ऐसे इजीली नहीं बोल सकते कि कौन छोटा कौन बड़ा है, क्योंकि रूट का जो करनी या सड है इसका एग्जैक्ट वैल्यू, उसका असल वैल्यू जो है वो तो हम नहीं बता सकते, पॉइंट में आ जाता बहुत सारा, तो हम परफेक्ट नहीं बता सकते कौन सा बड़ा है। तो इसका जो तरीका ये है कि इसका भी हमें को होल स्क्वायर करके देखना पड़ेगा और इसका भी हमें होल स्क्वायर करके देखना पड़ेगा, वहाँ से हमें समझ में आएगा कि कौन बड़ा कौन छोटा है, ठीक है। ओके, तो यहाँ से हम देखते हैं होल स्क्वायर करने के बाद। तो देखिए स्टूडेंट ये दोनों दिया हुआ था, तो हम क्या करेंगे, दोनों का अलग अलग होल स्क्वायर निकालेंगे। सबसे पहले हम निकालेंगे रूट सेवन प्लस वन का होल स्क्वायर, ये कितना हो रहा है इसको हम देखें। तो होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगाएंगे, रूट सेवन को ए समझिए, वन को बी समझिए, तो ये हो रहा है ए प्लस बी का whole square. A plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square minus A B plus two A B plus B square होता है, है ना। तो ए मतलब रूट सेवन, इसका स्क्वायर ब्रैकेट दे के लिखेंगे A square plus two A B, two into A मतलब रूट सेवन इंटू बी मतलब one, two A B plus B square मतलब वन का स्क्वायर, ठीक है। अब ये कितना हो रहा है देखिए, रूट सेवन का स्क्वायर सेवन हो गया, प्लस टू रूट सेवन और वन इंटू होगा तो क्या होगा, टू और वन इंटू होगा, ये दोनों संख्या है, दो एक कम दो नंबर है, टू रूट सेवन, फिर प्लस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा। तो ये कितना होगा देखिए, सेवन और वन ये दोनों नंबर ये संख्या ये दोनों सिर्फ ऐड होगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि सेवन से टू इंटू ऐड कर देंगे, सात और दो नौ, ये गलत हो जाएगा, टू रूट सेवन के साथ है, ओके, ये करनी या सड के साथ, इसको नहीं ऐड कर सकते किसी के साथ। सेवन अलग है और वन अलग है, ये दोनों ही नंबर, इन दोनों ये दोनों ही सिर्फ ऐड होगा, सात और एक आठ, eight plus two root seven, okay. ये आठ और दो दस नहीं कर देंगे वरना गलत हो जाएगा, ये टू रूट सेवन अलग रहेगा। Eight plus two root seven ये कितना हो गया, इसका होल स्क्वायर। अब हम निकालेंगे root five plus root three का whole square, again यानी फिर root five plus root three का होल स्क्वायर कितना होगा देखेंगे। इसको भी ए रूट फाइव को ए समझिए, रूट थ्री को बी समझिए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला क्या है, ए स्क्वायर यानी रूट फाइव का square plus two A B two into root five into root three, ठीक है ना, और उसके बाद प्लस बी स्क्वायर, बी मतलब रूट थ्री है इसका स्क्वायर। अब ये कितना होगा, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव हो जाएगा, प्लस ये इंटू होगा तो कितना होगा, तो टू सिर्फ नंबर है और ये दोनों रूट रूट इंटू हो जाएगा, तो रूट पाँच इंटू रूट तीन कितना होगा, रूट पंद्रह होगा, पाँच दिया पंद्रह, प्लस रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर पाँच और तीन सिर्फ नंबर ये संख्या, ये दोनों ऐड हो जाएगा, पाँच और तीन आठ, eight plus two root fifteen root के अंदर में, ठीक है। ये हो गया root five plus root three का होल स्क्वायर। अब ये जो होल स्क्वायर का जब वैल्यू आया, इन दोनों को देखकर हम अंदाज़ा लगाएंगे कौन छोटा है कौन बड़ा है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे देखिए आप, इसका वैल्यू आ रहा है eight plus two root seven, इसका वैल्यू आ रहा है eight plus two root fifteen, eight eight same है, ठीक है ना, दोनों में एट एट सेम है। फिर प्लस आठ में कुछ जुड़ रहा है, क्या जुड़ रहा है, टू रूट सेवन, और इसमें आठ में कितना जुड़ रहा है, two root fifteen, two two भी सेवन है, उसके बाद रूट सेवन है और यहाँ रूट फिफ्टीन है, तो रूट में भी वैल्यू अगर रहे तो कौन सा बड़ा हो रहा है, रूट फिफ्टीन बड़ा है कि रूट सेवन बड़ा है, तो रूट फिफ्टीन बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ से हम लिख लेंगे चूँकि रूट फिफ्टीन बड़ा है रूट सेवन से, इसलिए ये वैल्यू जो असल में आएगा eight plus two root fifteen, ये ज़्यादा बड़ा वैल्यू होगा, ये छोटा वैल्यू होगा। तो इसका मतलब ये है कि ये बड़ा वैल्यू है तो इसका मतलब ये बड़ा वैल्यू है, इसका ये बड़ा वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ से हम पता हमें इजीली पता चल गया कि root five plus root three जो है ये है बड़ा वैल्यू होगा, ओके। इसलिए हम लिखेंगे root five plus root three is greater than root seven plus root one, यानी root five plus root three root seven plus root one से बड़ा है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कंप्लीट। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ से अच्छी तरह से समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं जो है इस एक्सरसाइज का यानी चैप्टर नाइन का एक्सरसाइज नाइन पॉइंट थ्री का वेरी शॉर्ट आंसर, एमसीक्यू और शॉर्ट आंसर और फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह बनाऊंगा। Okay, thank you.